Hello friends, welcome to joyee's kitchen. आज मैं आपको बनाकर दिखाऊंगी kacha golla स्वीट्स, जो बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में इजीली बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं kacha golla स्वीट्स बनाने के लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए। Kacha golla स्वीट्स बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 1 कप छेना, 4 tablespoon homemade condensed milk. Condensed milk और छेना की रेसिपी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। उसके साथ मैंने लिया है 2 टेबलस्पून शुगर और थोड़ा सा पाउडर मिल्क। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। पहले हम छेना में शुगर डाल देंगे। अब इसे हल्के हाथों से हल्का सा मैश कर लेंगे। अभी हम लो फ्लेम पे नॉन स्टिक पैन चढ़ा दिया है। अब हम इसमें डाल देंगे Condensed milk और इसे बनाते वक्त नॉन स्टिक पैन का ही यूज करें। मैंने Condensed milk डाल दिया है। अब हम इसमें डाल देंगे छेना को। अभी हम इसे मिक्स कर लेंगे। चीनी और Condensed milk की वजह से ये थोड़ा गीला हो गया है, तो जैसे जैसे इसे पकाते रहेंगे वो टाइट होता जाएगा। देखिए ये धीरे धीरे गाढ़ा होता जा रहा है। इसे और भी गाढ़ा कर लेंगे और फ्लेम हमने लो पे ही रखा है और इसे कंटिन्यूअसली ऐसे चलाते रहना है। मिक्सचर जो है वो गाढ़ा हो गया है एकदम, देखिए एकदम डो के फॉर्म पे आ गया है और कढ़ाई के नीचे को छोड़ रहा है। इसे और ज़्यादा टाइट ना करें, इसे ऐसे ही प्लेट में निकाल लें। अब इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने दें, ज़्यादा ठंडा ना करें। मिक्सचर जो है ठंडा हो गया है, लेकिन ज़्यादा ठंडा नहीं हुआ है, हल्का गर्म है, छूने लायक है। अब हम इसे थोड़ा थोड़ा ले लेंगे और इस तरह से दबाते हुए इसका गोल शेप दे देंगे। इसे मैंने बॉल के आकार में शेप कर लिया है, ये देखिए। अब हम इसमें पाउडर मिल्क डालकर इस तरह से इसे कोट कर लेंगे।
और सारे मिक्सचर को इसी तरह से हम बना लेंगे। सारे बॉल्स मैंने बना लिया है। अब हम इसे आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे और उसके बाद इसे सर्व करेंगे।
Kacha golla sweets बनकर रेडी है। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं और एक रेसिपी के साथ। तो टेक केयर, बाय बाय।